Amazon के OTT platform पर release होती है Roadhouse करके एक movie जिसकी land है तक्रीबन 2 घंटे के आसपास जब इस movie का trailer release हुआ था वो मुझे थोड़ा पसंद भी आया था और थोड़ा ना पसंद भी पसंद इसलिए आया तो क्योंकि उसके अंदर fighting scene मुझे पसंद आ रहे थे मुझे वो बहुत अच्छे लग रहे थे ना पसंद आने की चीछे reason अभी देखो trailer के बारे में तो नहीं बात करेंगे क्योंकि movie आ चुके तो उसी में हम इसके बारे में चर्चा कर लेंगे तो हम बात कर लेते हैं इस movie में जो story है वो क्या है Florida में एक roadhouse करके एक जगह है मतलब वो बार है एक roadhouse तो वहां की जो owner है वो एक bouncer hire करती क्योंकि एक उस बार के ऊपर काफी सारे जो गुंडे वो हमला करने की कोशिच कर रहे होते हैं तो जो उसकी owner है वो एक bouncer hire करती है अब एक feeling होती है ना हमने Bollywood movie के अंदर देखा है कि एक ऐसी जगह है जहां पर गुंडो का राज होता है वो लोगों को परिशान करते हैं अब एक दीन वहां पर एक police officer आता है वो बड़ा ही इमानदार है बहुत ही strong है मतलब उसकी image काफी बढ़िया है और हमें लगता है कि यह जब यह बंदा यानि यह जो police officer है जब इन गुंडों से बिड़ेगा तो क्या ही हाल होगा और कितनी बढ़िया जो चीज है वो scene है हमें देखने को मिलेगा और मुझे लगता है कि जो यह movie makers होते हैं यह कहीं न कहीं हमारी इस feeling को बहुत अच्छे से बांप जाते हैं और इसके उपर वो खेल जाते हैं वही same feeling जो है आपको इस movie में देखने को मिलेगी जो यह owner है वो एक bouncer जिसका नाम है Dalton उसको hire करती है अब काफी बेताबी से हमें इतार होता है कि Dalton जो है वो जो बार के उपर हमला करने वाले जो बुंडे हैं उनके साथ वो कब बिढ़ने वाला है यह जो feeling होती है ना यार वाकई में बहुत जबर्दोस्त होती है और यह बांध के रखती है हमको क्यार movie की जो main reason था मुझे इस movie को देखने का वो तो fighting scene ही थे लेकिन मैं यह कहूँगा यह इतने ज़्यादा fighting scene जो मैंने उमीद की थी वो तो है नहीं इसके अंदर और जिस तरीकी की मैं fighting scene सोच रहा था कि यह यह देखने को मिलेगा वो भी नहीं मिले इसमें हाँ लडाई है इसके अंदर बहुत बार-बार लडाई ही देखने को मिलती है लेकिन जैसे हम सोचते हैं कि दो आपस में लडेंगे वो नहीं कुछ अलग तरीके से हो रही होती है या एक इसमें देखिए जो डेल्टन है उसका एक past है इसमें UFC वो एक UFC fighter होता है उसकी भी कुछ past की कुछ जलकियां दिखाए जाती है लेकिन इतना कुछ उसके उपर परकाश या focus नहीं डाला गया है रहां कि मैं चाहता था seriously कि उसके जो past है उसको हमें दिखाया जाए क्योंकि वो काफी ज़्यादा interesting लगता है और Dalton का जो character वो भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है क्योंकि इसमें जिस तरीके का उसका behavior दिखाया गया है वो हर टाइम smile करता है उसको बहुत जल्दी गुसा नहीं आता उसके पीछे भी reason है उसकी जो कहानी है लेकिन उन्होंने इतनी वो उसकानी के उपर focus नहीं किया है देखे, story ठीक है ज़्यादा interesting तो मैं कहूंगा नहीं क्योंकि एक time period आता है जिसके बाद आपको लगता है कि यार अब थोड़ी बहुत ये movie जो है वो bore कर रही है काम चलाओ आप इसको कह सकते हैं वन टाइम वोच आप इसको कह सकते है अगर आपने इस movie का trailer देखा है और आपको वो बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं ये कह सकता हूं कि यार इससे आप ज़्यादा उमीद मत लगा ले ना कि आप सोचो कि हमें बहुत ज़्यादा इस movie को लेकर लेकिन उतना ज़्यादा entertainment ये movie है में परवाइड नहीं करती Dalton के अलावा जो इसके एक opposite जो villain है जिसका नाम Nox है वो भी थोड़ा बहुत interesting लगा मुझे जिस तरीके का इसका behavior दिखाया गया है एकदम sun की type का मुझे वो पसंद आया कई मैंने जो इसके बारे में पढ़ा था कई लोगों को इसका जो character हो पसंद नहीं आ था क्योंकि लोग कह रहे थे कि जो यहां पर यह जो nox है वो उस level का भ्यानक या फिर थोड़ा ड्रावना जिस villain से में डर लगना चाहिए वो feeling ये नहीं देता है थोड़ी हसी आती है इस पात्र को देखकर बसे मुझे seriously मैं ये कहुँगा कि मुझे तो ये पसंद आया जिस तरीकी कि इसके अरकते हैं थी हाँ शायद होना चाहिए था कि आप एक villain दिखा रहे हो सामने वाला उसके खोफ काया या audience बढ़िया या फिर कार के टाइम जब कार जब चला रहे होते हैं रोड के उपर जिस तरीके से कैमरा वर्क किया गया है वो बहुत मुझे पसंद है कुछ चीजें इसकी बहुत बढ़िया है इसके लाब मुवी के अंदर एक love angle भी डाला गया है डैल्टन और एक डोक्टर के बीच में एक प्यार थोड़ा बहुत प्यार दिखाया गया है हलांकि उसको इतना time नहीं दिया गया है तो ऐसा लगते है कि आर वो उस पे कोई ज़्यादा development में नहीं है उस area के उस segment के ऊपर तो मैं करे सकता हूं कि आर वो बस डाल दिया ठीक है थोड़ी बहुत movie की length बढ़ जाए बाकि उसका कोई फर्क नहीं पड़ता है movie में तो जैसा मैंने का starting में movie थोड़ा बहुत interest create करती है एक जो feeling होती है न कि जब ये डैल्टन जो है वो UFC ex UFC fighter है तो जब ये लड़ेगा गुंडों से तो उनका क्या हाल करेगा तो वो जो feeling है वो बांध के रखती है उस level तक फिर उसके बाद धीरे धीरे जो interesting level अब वो नीचे ही जाने लगता है तो जैसे मैंने का one time watch तो आप इसको consider कर सकते हैं मेरी तरफ से तो देखो इस movie को मैं देना चाहूँगा 3 out of 10 star Hindi dubbing की बात करूँ तो हां Hindi dubbing काफी अच्छी लगी कोई भी fall to Bollywood का reference उनके dialogue जो है उनका reference नहीं दिया गया है जो काफी बढ़िया बात है बच्चों के perspective से बात करूँ तो नहीं बच्चे इस movie को नहीं देख सकते क्योंकि एक दो nude scene है इस movie में तो बस आज के लिए इतना है रखते हैं इस video में अगर आप लोगों ने movie देखी है तो please comment करना कि आप लोगों कैसे लगी आपके विचार के हैं comment section open रहता वैसी उस पर कोई comment करता है नहीं असाज के लिए इतना है रखते हैं thank you for watching this video मिलते हैं next video में जाहिंद